किसान वीरों, जब बात आती है कि फसलों में कौन सा टॉनिक सबसे बेस्ट रहता है, जिसमें लगभग सारे ही माइक्रोन्यूट्रिएंट्स फसल को मिल जाते हैं, मगर हमारे किसान भाइयों के मन में ये रहता है कि हमें बायोविटा का प्रयोग करना चाहिए या सागरिका का, क्योंकि इन दोनों का काम एक ही जैसा है और दोनों को ही सभी प्रकार की फसलों में डाल सकते हैं। मगर कई बार हमारे मन में ये भी रहता है कि कौन सा वाला टॉनिक लेना चाहिए, दोनों में क्या अंतर है, दोनों के रेट में कितना फर्क है और हमें कौन सा वाला ही टॉनिक हमेशा लेना चाहिए जो हर एक मौसम में काम कर पाए। और आज की वीडियो में बायोविटा और सागरिका के बारे में ए टू जेड बात करेंगे, मगर वीडियो वाला सबसे जबरदस्त प्रोडक्ट है। किसान वीरों, बात करें सागरिका की तो सागरिका ये 100% समुद्री उत्पाद है और इसमें 28% लाल भूरे रंग का समुद्री शैवाल जिसका नाम है कपाफाइकस अल्वरेजी, जो कि भारत के दक्षिण पूर्वी तट में पाया जाता है। और बात करें बायोविटा की तो बायोविटा ये भी समुद्री घास से बना है जिसका नाम है एस्कोफिलम नोडोजम, जो कि ये नॉर्वे के समुद्रों में पाया जाता है। और ये दोनों ही प्रोडक्ट फसलों की ग्रोथ और फल फूलों की मात्रा को बढ़ाने में काफी ज्यादा मदद करते हैं, क्योंकि दोनों में ही लगभग सारे ही माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं जो कि फसलों की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। और इसके अलावा ये दोनों ही फसलों को अबायोटिक स्ट्रेस से बचाते हैं, मतलब जैसे कि आजकल बहुत ज्यादा ठंड और हवा चल रही है तो इस कंडीशन पे बायोविटा और सागरिका ये मौसम के कारण जो पौधों में स्ट्रेस आ जाता है तो ये स्ट्रेस को मैनेज करने में काफी ज्यादा मदद करते हैं, क्योंकि इन दोनों में ही protein, amino acid, vitamin, enzymes, auxin, cytokinin, gibberellin ये सब ऑर्गेनिक फॉर्म में मिल जाते हैं। तो ये सारे न्यूट्रिशन का कॉम्बिनेशन हमें इन बोतलों में मिल जाते हैं जो कि पौधों की जड़ों को स्वस्थ बना के जड़ों का बढ़िया तरीके से ग्रोथ करते हैं, फसलों की टेलरिंग करते हैं और फल फूलों की मात्रा को बेहतर करते हैं, जिससे बाद में हमारी फसल की पैदावार बहुत ही अच्छी हो जाती है। और बात कर लेते हैं इनकी सही मात्रा के बारे में, तो इनकी सही मात्रा रहेगी साढ़े तीन सौ एम एल प्रति एकड़ और इस मात्रा को आप एक सौ पच्चीस से डेढ़ सौ लीटर प्रति एकड़ पानी के हिसाब से भी प्रयोग कर सकते हैं। और बात करें इनकी कीमत के बारे में तो ये जो बायोविटा की पाँच सौ एम एल की बोतल है इसकी कीमत है साढ़े चार सौ रुपये और ये जो सागरिका की पाँच सौ एम एल की बोतल है तो इसकी कीमत रहेगी दो सौ साठ रुपये। कीमत के मामले में बायोविटा थोड़ा महंगा है, मगर कंटेंट और काम दोनों का एक ही जैसा है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। और इसके अलावा इन दोनों प्रोडक्ट में फोटोटॉक्सिक इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है, मतलब कि इन दोनों की डोज ज़्यादा लेने से या दो से अधिक बार फसलों में प्रयोग करने से फसलों पर कोई भी जहरीला प्रभाव नहीं पड़ता है। बिल्कुल सौ परसेंट सेफ ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है। और हमें तो इन दोनों में कोई भी फर्क नहीं दिखा है, दोनों में सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स सेम है। अगर थोड़ा बहुत बायोविटा एडवांस है तो इनका रेट भी ज़्यादा है। बाकी आप कमेंट करके बताएं कि आपको कौन सा वाला टॉनिक पसंद है। और किसान वीरों, यही सब कुछ था कि हम अपनी फसलों में कोई भी टॉनिक डाल सकते हैं, दोनों बेस्ट प्रोडक्ट है। धन्यवाद।